अगर नहीं पढ़ा तो आगे हम पढ़ेंगे प्लासी का युद्ध हुआ था और उसके बाद बकसर का युद्ध हुआ था फिर इलाहबाद की संधी हुई थी तो इन सब में क्या हुआ था प्लासी का युद्ध बकसर का युद्ध इलाहबाद की संधी इनमें अंग्रेज जो है जैसा कि आपको मालम होगा कि अंग्रेज जो है भारत में व्यापार करने के उद्धेश से आय थे भारत पे कब्जा करने के लिए नहीं आय थे फिर धीरे उनकी नियत बदलती गई, तो भारत में जो है, भारत में जब अंग्रेजियों का शासन चलने लगा, तो भारत में नियम बनाता कौन था, बिटिस गवर्मेंट बनाती थी, या बिटिस पालियमेंट बनाती थी, तो बिटिस पालियमेंट से नियम बनते थे और उनको लागू कोन कलता था जो बिटिस की महरानी होती थी वो नियम को लागू करती थी 1773 का Regulating Act या इंडिया का जो है ये पहला Government इंडिया का पहला जो है ये लिखित कानून है इसमें क्या प्रावधान थे इसके द्वारा सरकार ने बिटिस कंपनी के आर्थेक प्रसास ने एबं सैनिक कारियों पर बिटिस आंसत का अंसिक नियंतरण स्थापित किया इस एक्ट द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा इस परकार वारेन हैस्टेंग्स पंगाल का प्रिथम गवर्नल जनरल बना गवर्नल जनरल की सहायता है तो एक चार सदस्य परिशद इस्थापित की गई तो 1730 का जो रेगुलेटिंग एक्ट है इसके द्वारा सरकार ने बिटेस कंपनी के आर्थिक प्रिशासनिक एवं सैनिक कारियों पर बिटेस सांसत का आ माने लगी थी तो इस एक्ट में क्या किया उन्हें थोड़ा सा जो कंपनी पर नियंद्रन करना स्टार्ट कर दिया इस एक्ट द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नल जनरल कहा जाने लगा तो बंगाल का गवर्नल जनरल कहा जाने लगा इस परकार वारन हैस् की स्थापना हुई याद रखिए अगर चार सदस्य परिशत की स्थापना हुई यहाँ पर और सिक्स बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना होगी इसके नेक्स्ट एक्ट में तो 1730 के जो रेगुलेटिंग एक्ट है उसके इंपोर्टेंट फैक्ट्स है यह आपको याद करने ह ध्यान से ना बात करते हैं 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट तो इस एक्ट को इंग्लेंट के तत्कालीन प्रिधान मंत्री विलियम पिट द्वारा बनाया गया असलिए से पिट्स इंडिया एक्ट कहते हैं बिटिस सरकार क्राउन कंपनी पर नियंतरन बढ़ाना इसका वियापारिक मामलों के लिए की गई और शिक्स बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना करके दोहरा नियंतरन कंपनी पर इसक्ट द्वारा कंपनी का भारत पर व्यापारिक के अधिकार समाप्त कर दिया गया केवल चीन के साथ चाय एबम अफीम का व्यापार बीच साल के थीरह धीरह क Pengit के अधिकार समाप्त करती जा रही थे zeros लगी किबल चीन के साथ चाया यवं और भी चिसालन रहा के लिए नहीं तो बीस साल के लिए यह लिमिट रख दी गई, पहली बार भारतियों की सिख्षा पर एक लाइख रुपए खर्च करने का प्राओधन आया, तो यह एक लाइख रुपए क्सक्राओधन किय सा आ था, अंग्रेजियों का जो देश था, उनका पढ़तियों को किवल इतना कर सकें क्योंकि अंग्रेज जो थे वो इंग्लिस जानते थे वो भारतिय हिंदी तो उनको इतना पढ़ाना उनका अद्धिश्य था कि ये कम्यूनेट कर सकें मतलब बातचीत कर सकें इसाई धर्म परचारकों को भारत आकल धर्म का प्रचार करने की छूट प्लदान की गई त प्रथा चीन के साथ व्यापार का एकाधिकार समाप्त कर दिया गया इस एक्ट द्वारा बंगाल की गवर्णर जनरल को भारत का गवर्णर जनरल कहा जाने लगा इस प्रकार भारत का प्रिथम गवर्णर जनरल कौन बना लॉड विलियम बेंटिक यह याद रखना आपको कालिंग गवर्णर जनरल लॉड एलन बरो के सासन काल में 1843 में लागू किया गया था याद रखना बहुत ही इंपोर्टेंट पॉइंट है यह विदिक परामर्स के लिए गवर्णर जनरल की परिशद में विधी सदस्च के रूप में चौथे सदस्च की नुक्ति की गई इस के बाद बात करते हैं 1853 का चार्टर है इस एक्ट में कहा गया कि बिटेस सरकार अब किसी भी समय कमपनी से भारत का सासन अपने हाथ में ले सकती है अर्था अब समय आ गया था कि कमपनी से जो है वो बिटेस गवर्मेंट जो है भारत का सासन अपने हाथ में लेना चाहती थ से ही प्रसासनिक सेवाओं है तो इंग्लेंड में प्रतियोगी परिक्षाओं का प्रारम हुआ था ना बात करते हैं 1858 की महराणी की घोष्णा अधिनियम एक नवंबर 1858 को इस्ट इंडिया कंपनी का भारत सासन समाप्त हुआ भारती ये सासन का उत्तरदायत ब्रिटिस ने लिया अब एक भारत सचेव की निक्ती हुई जिसकी साहता के लिए 15 सदस्य आठ विदिक सरकार वा साथ कंपनी की सदस्य होते थे की परिशत बनाई गई अब गौर्णल जनरल वाइसराय कहलाने लगा तो इस परकार प्रथम वाइसराय कौन मना लाड कैनेंग इस गोट ऑफ डारेक्टर बोर्ड ऑफ कंट्रोल को समाप्त कर दिया गया था जो अभी पन्न पड़े थे इसके पहले एक्ट में जो स्टार्ट करे गया थे उनको समाप्त कर दिया गया था बिटिस संसद में भारत मंत्री का पद प्रारंब हुआ जो की इंडिया हाउस में रह क्या देखेगा और कौन सा काम करेगा ऐसा धिनियम द्वारा गवर्नर जनरल को अध्या देश जारी करने की सक्ति प्रदान की गई अध्या देश क्या होता है यह आपको आगे कंस्टिटुशन में पता चलेगा अभी आपके वह इतना याल रखें कि 1861 जो भारत का अध्या देश चारी करने की सक्ति प्रदान की गई 1873 का अधिनियम, जनवरी 1884 को East India Company को भंग कर दिया गया, मतलब अब East India Company खतम कर दी, बेटस गवर्मेंट ने जो है भारत का सासन अपने हाथ में ले लिया पूंड ता 1873 का साही उपाधी अधिनियम, महराणी विक्टोरिया को भारत की समरागी घोसित किया, एवं केसर ए हिंद की उपाधी दी गई 1892 का अधिनियम, आप रत्यक्षे चुनाओ की सुरूबात की गई, ये छोटे-छोटे अधिनियम है, इनमें केवल एक ही पॉइंट है, तो केवल सीधा मैंने स्लाइड में एक ही पॉइंट बस लिखा, आपको केवल यही बस याद रखना है 1909 का भारत सासना धिनियम, यहाद धिनियम मारले मिंटो सुधार की नाम से भी जाना जाता है, इस एक्ट द्वारा मुसलिम समुदायको संप्रदायक निरवाचन का अधिकार मिला, इस एक्ट द्वारा पहली बार गवर्नल जनरल की कारकारणी में एक भारतिय सदर्स्य की इस एक्ट द्वारा ईशाई एवं सिख्षों को प्रथक निरवाचन का अधिकार मिला, इसके द्वारा प्रांतों में द्वैद सासन प्रणाली का आरंभ हुआ, प्रांतों में द्वैद सासन का जनक लियोनस काडी इसको कहा जाता है, पहली बार महिलाओं को बोट देने का अधिकार मिला था, किसमें 1919 का भारत सासन अधिनियम में, मॉंटे की चौन सेंस फूर्ट एक्ट के नाम से भी जाना जाता है, याद रखिएगा, और सिख्षों को प्रथम, प्रथक निरवाचन का अधिकार मिला था, इसी से, और द्वैद सासन प्रणाली का आरंभ हुआ ये आगे जाके खतम हो जाएगी, 1935 का भारत सासन अधिनियम जो है, इस एक्ट द्वारा बिटिस भारत प्रांथ तथा भारती प्रांथों को मिला कर एक अखिल भारती संग बनाने का प्राधन बना जो लागुना हो सका, इसके द्वारा प्रांथों में द्वैद सासन प्रांब हो गया, इस एक्ट में संगिय न्यायलाई की स्थापना का प्राधन था, इस एक्ट में संग लोक सेवा एवं रिजर बैंक की स्थापना का प्राधन था, भारत को वर्मा से अलग कर दिया गया, भारत परिसत का अंत कर दिया गया, बिटे सांसत की सरवुचिता कर है एक्जाम्स में कई बार पूछा गया आगे भी पूछा जाएगा याद रखना कैविनेट मिशन मार्च 1946 1945 का युद्ध समाप्त हो चुका था इसके तीन सदस्टे थे इस्टे फोड क्रिप्स विथिक लॉरेंज एवं एवी अलेक्जेंडर इस मिशन ने संभिधान की सभा जायरत स्वात अंत्र हो गया इस एक्ट पर हस्ता खर करने वाले आपस जो थे वह जोड़् शुक्स्त जोड़् शुक्ष दे जो बिट्रस सम्राथ थे वह जोड़् शुक्स थे आज के लिए बस इतना ही आगे डिसकस करेंगे इस पूरी सम्विधान की सीरीज में